अयोधिया नवरात्र के प्रफ्लम दिन अयोधिया के तपस्वी छावनी ने आज बेटी सम्मान महायगे का आयोजन गिया तपस्वी छावनी के सत्वामी परहंस दास ने बेटी सम्मान महायगे में बेटी के सम्मान और सुरक्षा के लिए हवन बुजन भी किया गिया इस दोरान सामनी पर हम हंस ने कहा कि लब्रात्र के मौके पर बेटियों को रब्रिका की तरह उनकी फूजा होती है। हमारे वैदिक काल से हमारे संस्कृति का अभिल अहुन है। लेकिन गरभागी है जिन बेटियों को हम मा भवती जननी का रूप मांते हैं जिब उनी बेटियों की साथ अत्या चार दिलता है। बहिस्वामी परमहंस ने कहा कि रेखवेत में लिखा है कि सो बेटी के बराबर एक बेटी होती है। लेकिन आज ने बुफतार नाजादी कि 70 साल बीत जाने के पार भी बेटिया सुरक्षित नहीं हैं, सम्मान ही नहीं पार ही हैं, अस्झी पुति सत आज भी बेटिया सम्मान वह पेखशित हैं, कहीं न कहीं से पतारिक तो ही रही हैं स्वामी परम हंस ने कहा कि पधान मंधि नरेंद्र मोदी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चला रही है इसी अभियान की सपलता के लिए तपस विछावी में बेटी सम्मान महायरदे का आयूजन किया परम हंस ने सरकार से मांग की कि बेटियों कि सरक्षा के लिए उचित कदम उठाएं चाहें और उन्हें सम्मान में अरिक्रम बेटी सम्मान रक्षा महायरदे का था चूकि आज नौरात्री का पर्थम दिवश है और बेदों में लिखा गया है कि प्रतेग बेटी जो है दुर्गा के समान होती है तो जहां हम नौदुर्गा में कन्या को नौदुर्गा के रुप में परामबा भगवती जगर जन्नी के रुप में पूजा करते है और फिर उन्हीं बेटियों को उपर जब देखा जाता है दरिंदगी होती है जब देखा जाता है कि दहेज न होने कारण तरवाम बेटिया अभीवाहित रह जाती है अथवा कम दहेज देने कारण ससुराल में वो प्रताइड़ी तुपेक्षित की जाती है और यहां तक ही सुना जाता है जिंदा जला दी जाती है कई बाप जो है तो बहुत मुश्कित से बेटियों को पढ़ाते हैं लेकिन पढ़ने के बाद भी ग्रेजोट होने के बाद भी उनको कोई रोजगार नहीं मिलता है तो घुट घुट के उनका जीवन बेटित होता है तो जहां हमारे बेदों में नारी का इतना सम्मान बेटी का इतना सम्मान कन्या का इतना सम्मान रिक बेद में लिखा है सत्कुत्र समा कन्या सो बेटा के बरावर एक बेटी होती है लेकिन दुर्भाग है आज कि आज जो है भारत में केबल 20 प्रतिसत ही जो है बेटियां सम्मान से जीवन बेतीत कर रही है 80% बेटियां आज भी उपेक्चित है कही ने कही से अपमानित है तिरस्कित है और अर्था भाव में जीवन बेतीत कर रही है कुछ बहुत ऐसी है कि पढ़ने लिखने के बाद भी उनको कोई रोजगार नहीं मिल रहा है तो मैं केंद सरकार से चुकी है अध्या कि ये तपस्वी छावनी आचायर पीठ है और मैं जगत गुरु परमंस जो है आज केंद सरकार से माग करता हो कि नौईस नौरात्री पर केंद सरकार ये दे कि राम मंदिर के साथ साथ प्रतेग बेटी के सम्मान की रक्षा केंद सरकार करे अगर एक भी बेटी जो है दुखी है वो आंसु गिर रहा है तो मेरा मानना ये है मेरे बेदों में लिखा गया है कि जब तक एक भी नारी जिस देश में दुखी है तब तक वो देश तरक्की नहीं कर सकता है इसलिए देश को विस्गुरू बनाना है राम राज के स्थाबना करनी है तो मैं राम मंदिर के साथ साथ प्रतेख बेटी के सम्मान की रक्षा मोदी जी को करनी होगी केंद सरकार को इस पर पहल करनी होगी क्योंकि नारी का सम्मान जहां है संस्कित का उत्थान वहाँ है और हमारे हाँ इसे भी कहा गया है कि नारियस्तु यत्र पूजयनते रमंते तो जहां नारी की पूजया होती है वहीं देवताओं का बास होता है और जहाँ नारी आज के समाज में आ जा डी कि इतने दिन बाद भी आज नारीया इस तरह से उपेख्शित और परतारित हो रही है यह हमारी भारती संस्कृति नहीं कहीने कहीं से समाज पास्चात की ओर जा रहा है और समाज को फिर अपनी संस्कृती को लोटना होगा, समझना होगा और बेतियों के सम्मान के रिए